तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के हिंदी के न्यू सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। पूरे के पूरे सिलेबस को कवर करेंगे, पूरे के पूरे टॉपिक्स को कवर करेंगे जो आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में होगी, उसमें कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे, कौन कौन से टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न आते हैं। आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलने वाली। पहली बात तो आपको पूरा का पूरा सिलेबस बताएंगे हिंदी का, ठीक है। उसके बाद आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताएंगे। तो जो भी बीए फ़र्स्ट ईयर यानी कि बीए प्रथम वर्ष के स्टूडेंट है, उनका सेमेस्टर प्रथम यानी कि बीए फ़र्स्ट सेमेस्टर के हैं, उनको ये कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। पूरी हेल्प मिलेगी आप लोगों को, आज खुद ही पता चल जाएगा। आप लोग खुद ही कहेंगे कि हाँ सर आपने बताया और ये पूरी तरह आपने जो बताया ये परीक्षा में आया। जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है कि बी फ़र्स्ट ईयर यानी कि प्रथम वर्ष सेमेस्टर आपका फर्स्ट है, सब्जेक्ट आपका हिंदी है, प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है hindi kavya। इस बात को भी ध्यान रखना, आपको बीए फ़र्स्ट सेमेस्टर में hindi kavya को पढ़ना पड़ेगा। हिंदी आप लोग समझते हैं, काव्य का मतलब होता है कविताएं, या फिर आप लोग कह सकते हैं, ठीक है, पद्य कह सकते हैं, ठीक है। तो इनसे संबंधित सारे के सारे क्वेश्चन होंगे hindi kavya से जुड़े। तो चलिए, ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है, यानी कि हर सब्जेक्ट, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे सोशोलॉजी हो, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, सब जितने भी सब्जेक्ट हैं वो आठ यूनिट में डिवाइड है, यानी कि आठ चैप्टर बोले, आठ यूनिट बोले, आठ आप लोग बोल सकते हैं कि टॉपिक्स बोल सकते हैं, ठीक है, चैप्टर बोल सकते हैं, सिलेबस बोल सकते हैं। कुल मिला के आठ यूनिट में पूरा पूरा सिलेबस डिवाइड है। इन्हीं आठ यूनिटों से संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो चलिए एक एक यूनिट कर के बारे में जानते हैं कि कहाँ कहाँ से प्रश्न आएंगे। प्रूफ देख लीजिए, ठीक है, और इसी को सिलेबस भी बोलते हैं, ठीक है। देखिए, टॉपिक्स का मतलब होगा कि हाँ, एक टॉपिक, दो तो टॉपिक्स, तीन, चार, एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, और पूरे के पूरे कंप्लीट जो आठों यूनिट है, इन सभी पूरे पूरे चीज़ को हम सिलेबस बोलेंगे, ठीक है। तो पहला जो यूनिट है, इसमें आपको देखने को मिलेंगे भारत, पहला यूनिट जो है, यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे परीक्षा में कि ज्ञान, भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत आदिकालीन एवं मध्यकालीन हिंदी काव्य का इतिहास, यानी कि भारतीय ज्ञान, यानी कि भारत देश का जो ज्ञान है, इसकी परंपरा यानी कि जो रीति रिवाज है, ठीक है, परंपरा के अंतर्गत रीति रिवाज जो है, इसके अंतर्गत आदिकालीन और मध्यकालीन जो हिंदी, यानी कि इससे आज के काफ़ी वर्षों पहले की बात है, जब आज भाई हर एक समय को अलग-अलग सन के मतलब कि हर एक जो काल है, समय है, उसको अलग-अलग तिथियों के अनुसार डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो पहले इससे काफ़ी साल पहले आदिकाल था, ठीक है, और इस समय आप लोगों को मालूम है कि क्या चल रहा है, कलयुग चल रहा है, जिसको आप लोग आधुनिक काल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग को आदिकाल एवं मध्यकालीन हिंदी, यानी कि पहले की आदिकाल और मध्यकालीन की जो हिंदी कविताएं थी उनका इतिहास लिखना है, ठीक है। हिंदी काव्य का मतलब कविताएं, ठीक है, कैसी रचनाएं हुआ करती थी उनका हिस्ट्री लिखना है। और इतिहास लेखन की परंपरा एवं विकास पे भी आपको फोकस डालना है, यानी कि जो रचनाएं थी उनका इतिहास कैसे लिखा जाता था और ठीक है, उनकी जो रीति रिवाज थी पहले की, उनका विकास दिन प्रतिदिन कैसे हुआ उसके बारे में लिखना है। तो ये हो गया पहला पॉइंट। तो इसमें आपको देखने को मिलेंगे क्वेश्चन भारतीय ज्ञान परंपरा और हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य का काल विभाजन, यानी कि जो हिंदी साहित्य है इसको कितने काल विभागों में कितने, ठीक है, मतलब कि समय में बांटा गया है, कितने काल विभागों में ये फिर काल विभाजन किया गया है, ठीक है। और उन काल विभाजन जितने जितने भी काल विभाजन किए गए हैं उन काल विभाजन करने वाले प्रमुख जो विद्वान उनका नाम लिखना है, ठीक है। तो काल विभाजन जो किया गया है उनका नाम लिखना है, ठीक है, और उनका नाम रखने वाले प्रमुख विद्वानों का नाम लिखना है, प्लस उस काल की प्रमुख विशेषताएं, प्रमुख प्रवृत्तियां क्या रही हैं वो भी आपको लिखना पड़ेगा इस पॉइंट में, ठीक है। उसके बाद अगला जो है इसमें पॉइंट है कि सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य, रासो साहित्य, नाथ साहित्य और लौकिक साहित्य भक्ति आंदोलन के उदय के सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण भक्ति काल के प्रमुख संप्रदाय और उनका ठीक है, वह वैचारिक आधार, निर्गुण और सगुण कवि और उनका काव्य रीत काल की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, नामकरण प्रवृत्ति एवं परिप्रेक्ष्य रीतकालीन साहित्य के प्रमुख भेद। मतलब आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, सिद्ध साहित्य के बारे में, रासो साहित्य के बारे में बारे में क्वेश्चन आएगा, नाथ साहित्य किसे कहते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद भक्ति काल से जुड़े क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। भक्ति काल के प्रमुख कवियों बताइए, भक्ति काल की प्रमुख विशेषताएं बताइए, ठीक है। और रीत काल किसे कहते हैं, रीत काल के प्रमुख कवि बताइए, रीत काल की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए, रीत काल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ बताइए, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा फर्स्ट यूनिट। फर्स्ट यूनिट में यही सब आएगा, ठीक है। और इसमें आपको रीतबद्ध, रीत सिद्ध और रीत मुक्त, ठीक है, प्रमुख कवि और उनका काव्य, मतलब कि रीतबद्ध, रीत सिद्ध और रीत मुक्त का जो समय रहा है इसके प्रमुख, ठीक है, कवि कौन कौन से हैं, ठीक है, और उनकी रचनाओं का नाम भी लिखना है, यानी कि उनकी कौन कौन सी रचनाएं हैं, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट यूनिट है, यानी कि सेकेंड यूनिट। सेकेंड यूनिट में आधुनिक आधुनिक कालीन काव्य का इतिहास जानना है, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट में आपने जाना आदिकालीन और मध्य, ठीक है, और मध्यकालीन के बारे में। अब यहाँ पर सेकेंड यूनिट में आपको आधुनिक कालीन काव्य का इतिहास जाना है, यानी कि आधुनिक समय की जो प्रमुख कविताएं हैं, जो प्रमुख रचनाएं हैं, उनका इतिहास क्या रहा है। तो सामाजिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, नामकरण एवं प्रवृत्तियाँ, अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और सांस्कृतिक पुनर्जागरण, हिंदी नवजागरण, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद युग की प्रवृत्तियाँ एवं अवदान, उत्तर छायावाद की विविध वैचारिक प्रवृत्तियाँ, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, समकालीन कविता, प्रमुख साहित्यकार रचनाएँ और साहित्यिक विशेषताएँ, ये सब आपको आधुनिक कालीन काव्य के इतिहास में पढ़ना पड़ेगा और यहीं से प्रश्न आएँगे। जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूँ कौन इसमें से मेन पॉइंट है जहाँ से क्वेश्चन फंसेंगे। सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि यानी कि आधुनिक कालीन का जो इतिहास है उसमें सांस्कृतिक और सामाजिक कंडीशन क्या थी उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। फिर उसके बाद क्वेश्चन हो सकता है कि जो अट्ठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम आ, हुआ था उसमें सांस्कृतिक पुनर्जागरण से जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है, जिसमें से हिंदी नवजागरण के बारे में आ सकता है। भारतेंदु युग किसे कहते हैं, भारतेंदु युग जो है कब से कब तक रहा है, भारतेंदु युग की प्रमुख विशेषताएं बताइए, भारतेंदु युग की प्रमुख कविताएं लिखिए और उनके रचनाएं लिखने वाले प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। द्विवेदी युग के प्रमुख कवि, द्विवेदी युग के प्रमुख रचनाएं, द्विवेदी युग की प्रवृत्तियां यानी कि विशेषताएं, कब से कब तक रहा द्विवेदी युग। उसके बाद छायावाद की प्रमुख विशेषताएं, प्रमुख प्रवृत्तियां लिखिए, कब से कब तक रहा छायावाद युग, छायावाद के प्रमुख कविताएं क्या कौन कौन सी, प्रमुख कवि कौन कौन से, ये प्रश्न बनेंगे, ठीक है। उसके बाद उत्तर छायावाद की विविध वैचारिक प्रवृत्तियां में आ जाएगा। अब प्रगतिवाद युग के बारे में लिखना पड़ेगा, प्रगतिवाद युग के प्रमुख कवि और ये कब से कब तक रहा, प्रयोगवाद युग कब से कब तक रहा है, नई कविता की शुरुआत कब से हुई है, ठीक है। और इन सभी के युग के प्रमुख कवि रचनाएँ प्लस इस युग की प्रमुख विशेषताएं ये आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको सेकेंड यूनिट में देखने को मिलेंगे, सेकेंड यूनिट से क्वेश्चन इस प्रकार के आएंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम आदिकालीन, मतलब कि थर्ड यूनिट में आदिकालीन कवि। तो थर्ड नंबर युग मतलब थर्ड नंबर जो यूनिट है इसमें आदिकालीन जो कवि हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आदिकालीन कवि कौन से हैं, उनकी रचनाएं कौन कौन सी, उनकी कौन सी रचनाएं जो है ज़्यादा विख्यात हुई हैं, जो लोगों तक ज़्यादा चर्चित हैं, लोग जिनके बारे में अधिक जानकारी मिली है, जिनकी सराहना होती है, उन उन कवियों के नाम लिखना प्लस उन्होंने जो रचनाएं रखी हैं उनके व्याख्यान के बारे में यहाँ पर आपको बताना है। यही है थर्ड नंबर यूनिट में, ठीक है। तो थर्ड यूनिट नंबर यूनिट में आदिकालीन के विद्यापति विद्यापति जी की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं उनके बारे में यहाँ पर चर्चा की गई, यह पढ़ लेना। गोरखनाथ जी की प्रमुख रचनाएं कौन सी है पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और अमीर खुसरो जो कि एक बहुत बड़ा टॉपिक है, एमसीक्यू क्वेश्चन आज तक छूटा नहीं, हमेशा आया है। तो अमीर खुसरो के परिभाषा मतलब कि इनकी पूरा का पूरा जीवन परिचय प्लस इनकी जो आ, कुछ रचनाएं हैं उनके बारे में प्लस अमीर खुसरो के जीवन परिचय के बारे में पढ़ लेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। तो ये रहा आपका थर्ड यूनिट। अब आ जाएंगे फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट में आपको भक्तकालीन सगुण कवि मिलेंगे, यानी कि भक्तकालीन सगुण काव्य धारा के जो कवि हैं, ठीक है, वो कौन कौन से हैं और उन्होंने कौन कौन सी रचनाएं रची हैं, उन जिन्होंने रचनाएं जो रची हैं वो क्या विख्यात हुई हैं, लोगों तक किस प्रकार पहुंची हैं, ठीक है, और पॉपुलैरिटी किस हिसाब से है उनके बारे में यहाँ पर परिचय दिया गया है। तो भक्तकालीन सगुण कवि में सूरदास जी हैं, गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। तो सूरदास जी की जो रचना है भ्रमर गीत सार, ठीक है, भ्रमर गीत है, इनकी बहुत ही पॉपुलर कविता है और काफ़ी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और अगला जो है गोस्वामी तुलसीदास जी की जो प्रमुख रचना रामचरितमानस से संबंधित है, ठीक है। तो रामचरितमानस के बारे में अब कुल तुलसीदास जी की जो रचना है रामचरितमानस से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। कुल मिला के भक्तकालीन सगुण के जो प्रमुख कवि हैं सूरदास जी, गोस्वामी तुलसीदास, इनका पूरा का पूरा जीवन परिचय पढ़ लेंगे। तो इन्हें इनकी प्रमुख विशेषताएं, प्रमुख इनकी रचनाएं, प्रमुख इनकी जो प्रवृत्तियां हैं वो सब समाहित हैं, मतलब इंक्लूडेड हैं। तो ये आपको पढ़ लेना जीवन परिचय, तो आपको पूरा कवर हो जाएगा सूरदास जी का जीवन परिचय, गोस्वामी तुलसीदास जी का, ठीक है। दो तीन बार पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे से हर चीज़ समझ में आ जाएगी, कौन कौन सी इनकी जो रचनाएँ वो अधिक पॉपुलर हुई हैं, ठीक है, और प्लस कौन कौन सी रचनाएँ हैं ये भी आपको जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद आपको आ जाएंगे हम फिफ्थ नंबर यूनिट में। फिफ्थ नंबर यूनिट में आपको भक्तकालीन निर्गुण काव्य मिलेंगे। तो भक्तकालीन निर्गुण काव्य धारा के कवि कौन कौन से, उनके नाम लिखना, उनकी रचनाएं, उनकी प्रवृत्तियाँ। तो प्रमुख जो कवि हैं वो कबीर दास जी हैं भक्तकालीन निर्गुण काव्य धारा के, ठीक है। तो कबीर दास जी की रचनाओं के बारे में लिखना पड़ेगा और इनका पूरा पूरा जीवन परिचय पढ़ लेंगे ना तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये आपके सिलेबस में का गुरुदेव को अंग और विरह को अंग, ठीक है, ये आपके सिलेबस में है, आपके लेसन से बड़ा क्वेश्चन है, तो इसको आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो इसी तरह आपको हमारे प्रमुख कवि कबीरदास जी का भी जीवन परिचय पढ़ लेना है। फिर मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी भी एक प्रमुख कवि और लेखक हैं, तो इनका भी जीवन परिचय तैयार कर लेना, इनकी रचनाएं, प्रवृत्तियाँ, ठीक है, ये सब आपको तैयार कर लेना है, ओके। अब अगले यूनिट में आ जाएंगे, जो अगला यूनिट है वो रीतकालीन कवि का है। तो रीतकालीन काव्य धारा के कवि कौन कौन से हैं और उनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, उनका जीवन परिचय क्या है, ये सब आपको, ठीक है, यूनिट नंबर छः में यानी कि सिक्स में जानना होगा। तो रीतकालीन कवि में पहले हैं केशवदास जी। तो केशवदास जी के बारे में यहाँ पर इनकी प्रमुख रचना के बारे में वर्णन किया गया है, ठीक है, वो आपको पढ़ लेना है। उसके बाद बिहारी लाल जी भी रीतकालीन कवि हैं, ठीक है, इनकी भी प्रमुख रचना के बारे में पढ़ लेना, कुल मिला के जीवन परिचय पूरा। उसके बाद घनानंद जी भी इसी काल के कवि हैं, तो इनके बारे में भी आपको जीवन परिचय पढ़ लेना है। यहाँ पे भी क्वेश्चन आएंगे, ये सब आपके सिलेबस में है, टॉपिक्स में है। तो सिंपल सी बात है कि प्रश्न आपके जो बनते हैं वो टॉपिक सिलेबस से ही बनते हैं, तो यहाँ पे फंसेंगे, ठीक है। उसके बाद अगले यूनिट में आ जाएंगे। अगला यूनिट यानी कि सातवां है कि आधुनिक कालीन कवि, यानी कि आधुनिक समय के जो प्रमुख कवि हैं उनकी प्रमुख विशेषताएं और ठीक है, आधुनिक कालीन कवि जो हैं उनके नाम प्लस उन्होंने क्या क्या रचनाएं रची हैं उनके बारे में। तो आधुनिक कालीन कवि में भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। इनकी प्रमुख रचना के बारे में यहाँ पर बताया गया कि मातृभाषा प्रेम पर दोहे और रोकहूँ जो तो अमंगल होए ब्रज के लतापति में ही कीजिए। ठीक है, तो ये आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र जी आधुनिक कालीन प्रमुख कवि हैं। इनका जीवन परिचय, इनका कब जन्म हुआ, कहाँ पर मृत्यु, इनकी क्या विशेषताएं हैं रचनाओं की और रचनाएं कौन-कौन सी ये आपको लिखना पड़ेगा। फिर अगले प्रमुख कवि हैं आधुनिक कालीन की जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की आपके सिलेबस में जो कामायनी है ये बहुत बड़ा टॉपिक है। कामायनी से जुड़े परीक्षा में हमेशा आज तक मैंने कभी नहीं देखा होगा कि प्रश्न आया हो। तीन से चार जो है ना क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं कामायनी से जुड़े हमेशा परीक्षा में। ठीक है, तो इसको तुरंत नोट कर लीजिए। कामायनी जो कि जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। श्रद्धा के सर्ग यानी कि बहुत सारे इसमें सर्ग हैं, उनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद अगले कवि हैं आधुनिक कालीन सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनकी भी प्रमुख रचना के बारे में पढ़ लेना, इनके जीवन परिचय। फिर सुमित्रा नंदन पंत जी के बारे में पढ़ लेना, पूरा जीवन परिचय। महादेवी वर्मा जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय पढ़ लेना है। तो इसमें सब आपको कवर हो जाएगा कि इनका जीवन परिचय, जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई, प्रमुख रचनाएं क्या हैं। ठीक है, ओके, और ये किस काल के कवि हैं ये भी आपको सब वो जीवन परिचय में ही मिल जाएगा। महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, ये सब कवर कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यूनिट नंबर आ जाएगा आठ। यूनिट नंबर आठ में आपको छाया उदात्तर कवि और हिंदी साहित्य के शोध के बारे में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, शोध से संबंधित क्वेश्चन होंगे। ठीक है, ये आप लोग एक्सपेरिमेंट भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो इसमें अज्ञेय जी की यानी कि ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय इनका पूरा नाम है। ठीक है, तो अज्ञेय जी की जो रचनाएं हैं नदी के द्वीप या दीप अकेला, कालगी बजारे, इन सभी के बारे में आपको बताना पड़ेगा। ठीक है, अगर प्रश्न आता है। मुक्त बोध की रचना जो है वो है विचार आते हैं, भूल गलती, ये इनकी रचना है, इनके बारे में क्वेश्चन आ सकते हैं। नागार्जुन की प्रमुख रचना अकाल और उसके बाद है। धर्मवीर भारती, ठीक है, धूमिल जो कि प्रमुख प्रश्न है, धूमिल का जीवन परिचय पढ़ लीजिएगा। मोची राम, रोटी और संसद। उसके बाद हिंदी साहित्य में शोध, हिंदी साहित्य में शोध से जुड़ा क्वेश्चन एक दो आएंगे, शोध से जुड़े, ठीक है, हिंदी साहित्य के शोध से जुड़े एक परिभाषा दीजिए, अर्थ बताइए, तो आपको जरूर तैयार कर लेना। ठीक है, तो इस तरह आपको ठीक है यूनिट नंबर एट में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और यहीं से प्रश्न आपकी परीक्षा में बनेंगे। ठीक है, तो ये रहा पूरा का पूरा हिंदी बी फ़र्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस। I hope एक दो एक बार वीडियो देखने से समझ में नहीं आएगा, कम से कम दो से तीन बार वीडियो देख लेंगे तो आपको पूरा एक एक चीज़ समझ में आ जाएंगी, तो आप लोग खुद ही अच्छे से तैयारी कर पाएंगे अपने एग्जाम की। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस रहा, टॉपिक्स रहा, यहीं से संबंधित क्वेश्चन बनेंगे। आने वाले दिनों में कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन-कौन से परीक्षा में आए हैं भाई कई बार, और कौन-कौन से इस बार पूछे जाएंगे, वो सब हम आपको बताने वाले हैं। तो टेंशन न मत लीजिएगा, ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको सभी प्रकार की वीडियो मिलती रहेंगी। बाकी मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में। जय हिंद।